और गाइज अभी अभी जो अपडेट आया है CBSE के एग्जामिनेशन कंट्रोलर डॉक्टर संयम भारद्वाज की तरफ से, उसको सुनकर के तुम लोग खुशी से उछल पड़ोगे यार। ऑफिशियल स्टेटमेंट है और तुम्हारे बोर्ड एग्जाम को लेकर के जो टेंशन है ना उसको दूर करने वाला है। And I hope this is going to be a milestone. ये तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ा टेंशन फ्री करने वाला चीज रहेगा। मैं भी तुमको वो गुड न्यूज दूंगा, लेकिन उससे पहले जल्दी से जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो अगर तुमने अभी तक नहीं किया। वीडियो को लाइक यहीं कर दो क्योंकि आगे बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है और साथ ही साथ में इतने सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस आ रहे हैं यार, जल्दी से इन वीडियोस को देखो। और अब आ जाओ मेरे साथ में कि क्या चीजें हैं। देखो यार, CBSE जो है ना वो तुमको एक्स्ट्रा मार्क्स, एक्स्ट्रा मार्क्स तुमको देने वाली है और एक्स्ट्रा मार्क्स ऐसे नहीं देने वाली है, BUMPER MARKS देने वाली है। ये कहा है CBSE के एग्जामिनेशन कंट्रोलर डॉक्टर संयम भारद्वाज ने। बस उन्होंने कुछ चीजों को करने के लिए कहा है, या यूं कह सकते हो कि सीधा सीधा सिंपल स्टेप्स, 5 से 6 स्टेप्स उन्होंने बताए हैं। मैं तुम्हें वो प्रो टिप्स बताने वाला हूं जिससे कि तुम बोर्ड एग्जाम में एक्सेल करोगे, 80% प्लस स्कोर करोगे, इसकी मैं गारंटी लेता हूं। ठीक है, तो यहां पे सबसे पहले चीज ये तुम देख सकते हो कि CBSE के टॉपर का मैं इस वक्त आंसर शीट तुमको दिखा रहा हूं, थोड़ा जूम करके दिखा देता हूं। देख सकते हो ये आंसर शीट कैसा है, किस तरह से टॉपर ने लिखा है। अगर तुम्हारे मन में थोड़ा सा भी कंफ्यूजन था ना कि कैसे कॉपी को लिखना चाहिए, तो समझ लो कि यहां पे आज तुम्हारी इच्छा पूरी हो गई। पेपर प्रेजेंटेशन टिप्स जो तुम मांग रहे थे सब कुछ इसके अंदर इंक्लूड हो जाएगा, यानी कि डबल बेनिफिट वाला ये वीडियो है। तो तुम सबसे पहला चीज ध्यान रखोगे क्या चीज का, देखो ये आंसर शीट में तुमने क्या चीज नोटिस किया बता सकते हो। ये कितना neat and clean answer sheet है ये तुम देख सकते हो, देख रहे हो कितना, और कहीं पर भी टीचर का काटा कुटी कुछ नहीं है, टीचर ने सीधा सीधा चेक किया है। सिर्फ ये जो व्हाइट बॉक्स तुम देख रहे हो ये मार्क्स तुम्हें पता होना चाहिए, आंसर शीट मार्क्स के साथ नहीं दिया जाता है, मार्क्स को ब्लॉक कर दिया जाता है, व्हाइट कर दिया जाता है, तो इसलिए ये आंसर शीट तुमको मतलब मार्क्स नहीं मिलेगा, बाद बाकी यहां तुम देख सकते हो। तो पहला जो प्रो टिप है कि यार कैसे तुम BUMPER MARKS उठाओगे, और जो ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया है डॉक्टर संयम भारद्वाज ने, उन्होंने कहा है यार जब आंसर शीट मिलता है ना तो बच्चे हड़बड़ी के चक्कर में मार्जिन देना भूल जाते हैं। तो नंबर 1 है कि दोनों साइड में, आंसर शीट के दोनों साइड में तुम्हें मार्जिन देना चाहिए ही चाहिए। ये तुम देख सकते हो इस पूरे पोर्शन में, इस पूरे पोर्शन में जो है यहां पे ये ब्लैंक है, यहां मार्जिन दिया हुआ है। ये सबसे पहला एक गुड साइन है एक अच्छे स्टूडेंट का कि यार वो समझ रहा है कि उसको आंसर जो है वो लिखना कैसे है। ठीक है, ये हो गया पहला चीज। अब यहां पे मैं आगे कुछ भी बढ़ूं इससे पहले मैं तुमको बता दूं, ये 6 पेपर प्रेजेंटेशन टिप्स मैं तुमको साथ-साथ में दे दे रहा हूं जिससे कि तुमको क्लैरिटी आ जाएगी। ठीक है, इसको फटाफट फटाफट स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि लास्ट ईयर भी जब मैंने बच्चों को दिया था ना वो नंबरों से नहा गए थे, पूछ सकते हो अपने सीनियर्स से। तो यहां पे पहला क्या है, पेपर प्रेजेंटेशन में तुम्हारा फोकस होना चाहिए। डॉक्टर संयम भारद्वाज का कहना था कि भैया पेपर प्रेजेंटेशन बच्चे भूल जाते हैं, आंसर तो भर भर के लिख देते हैं, सही आंसर भी दे देते हैं, लेकिन उनके आंसर सही होने के बावजूद भी लिखने का सही ढंग नहीं है, तो आंसर के मार्क्स नहीं मिलते। आप समझो बात को कि भाई तुम किसी के बर्थडे पार्टी में जाते हो या वेडिंग रिसेप्शन में जाते हो और वहां पे कोई गिफ्ट देते हो, लेकिन उसे रैप अप नहीं करते हो, है ना, चमकीले पेपर से रैप नहीं करते हो, सीधा गिफ्ट उठा के तुमने दे दिया। मान लो कोई कोई किसी भी चीज़ का गिफ्ट है तुम जो दे रहे हो, वो खुला ऐसे ही तुमने दे दिया, तो अच्छा लगेगा नहीं लगेगा ना। जब उसको चमकीले पेपर से रैप करते हो, स्टिकर लगाते हो, नेम प्लेट डालते हो, रिबन लगाते हो, तो उसकी सुंदरता बढ़ जाती है। तो वही है पेपर प्रेजेंटेशन। अब जल्दी से आ जाओ यहां पर कि यहां पे तुमको मैंने क्या दिखाया कि यार मार्जिन तुमको छोड़ना है, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये कि हेडिंग मस्ट बी देयर। अब यहां हेडिंग देख लो, यहां देखो, ये देखो हेडिंग लिखा हुआ है किस तरह से, तो यहां लिखा है इस बच्चे ने सेट वन। तुमको क्या लिखना है मैं तुमको अभी बता देता हूं। सपोज यहां पे तुम शुरू कर रहे हो सेक्शन ए, तो तुमको ऐसे लिखना है सेक्शन ए और अंडरलाइन कर दो। सेक्शन ए लिखा, अंडरलाइन कर दो, ठीक है। अंडरलाइन करके उसके नीचे उस सेक्शन से जुड़े हुए सारे आंसर्स को लिखो। अब यहां पे मैं एक बात बोल दे रहा हूं, तुमको शायद पता होगा, class 10 वालों को, ट्वेल्थ वालों को तो पता ही है कि कोई भी सेक्शन से तुम अपना आंसर लिखना शुरू कर सकते हो, लेकिन जिस सेक्शन को भी टच करोगे उसके सारे आंसर उसके नीचे होने चाहिए। सीरियल नंबर कुछ भी आगे पीछे कर सकते हो, लेकिन सेक्शन सपोज ये मान लो ए नहीं होकर के ये सी है, तो सी के अंदर में अगर 10 क्वेश्चन है तो 10 के 10 क्वेश्चन यहां होने चाहिए। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो उस क्वेश्चन के लिए, उस आंसर के लिए तुम ब्लैंक स्पेस छोड़ सकते हो, ठीक है। अब यहां पे तीसरा बात आता है कि यार तुमने मार्जिन छोड़ दिया, हेडिंग दे दिया सेक्शन के लिए, ठीक है। अब तीसरा पॉइंट है कि भैया तुमने क्या कोई टेबल या माइंड मैप दिया है? इसी आंसर शीट के अंदर में तुमको दिख रहा है, ये देखो यहां क्या है। इस बच्चे ने अपने आंसर को सपोर्ट करने के लिए डायग्राम बनाया, देख रहे हो, ये एक डायग्राम बनाया, ठीक है, ये एक डायग्राम बनाया। अब मैं तुमको यहां दिखाता हूं, ये देखो कितनी सुंदरता के साथ में इस बच्चे ने देखो लिखा heading section B, section B answer number लिखा, और ये देखो यहां पे क्या है डायग्राम, डायग्राम को एक्सप्लेन भी किया, उसके नीचे आंसर भी लिखा। ये देखो यहां है डायग्राम, देख रहे हो इस आंसर शीट की सुंदरता, आई होप कि तुमको विजिबल होगा, ठीक है। तो ये था प्रो टिप नंबर थ्री। अब हम आते हैं कि भैया प्रो टिप नंबर फोर क्या है, जिससे तुम मार्क्स, एक्स्ट्रा मार्क्स तुम गेन कर सकते हो। क्या चीज है कि अक्सर स्टूडेंट भूल जाते हैं कि एक आंसर लिखा, फटाफट तुरंत वेरी नेक्स्ट लाइन से ही आंसर लिखना शुरू कर देते हैं। ये कभी भी नहीं करना चाहिए तुम लोगों को, ठीक है। अब यहां जैसे तुम देख पा रहे हो कि ये आंसर नंबर थ्री था, ये आंसर नंबर फोर है, लेकिन इस बच्चे ने आंसर नंबर थ्री और फोर के बीच में ये देखो ये दो लाइंस को छोड़ दिया, एक दो, तुम तीन लाइन भी छोड़ सकते हो, तीन से चार लाइन तुम इजीली छोड़ सकते हो, जिससे तुम्हारी सुंदरता जो है वो कॉपी की बनी रहे, ठीक है। अब इससे भी इंपॉर्टेंट चीज होता है जो मैं अभी तुमको बताने वाला हूं, इसको देखो, ये है प्रो टिप नंबर फाइव, और ये है कि भैया जब तुम एक डायग्राम बना रहे हो, मार्जिन तुमने छोड़ दिया, हेडिंग तुमने डाल दिया, लाइंस तुमने छोड़ दिया, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, तुम्हारे हर आंसर में कोई ना कोई कीवर्ड का मेंशन होना बहुत जरूरी है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये CBSE के एक्सपर्ट्स कह रहे हैं, ये CBSE के ऑफिशियल जो कंट्रोलर, एग्जामिनेशन कंट्रोलर हैं डॉक्टर संयम भारद्वाज, वो कह रहे हैं कि भैया कीवर्ड्स है, तुमने यूज किया है, अंडरलाइन तो करो। तो ये देखो यहाँ पे इस बच्चे ने पैरेलल वर्ड, इसमें इसका इसको खास लगा तो इसने पैरेलल वर्ड को अंडरलाइन किया। ये देखो प्रिंसिपल एक्सिस को अंडरलाइन किया, देख रहे हो। यहां आ जाओ, प्रोडक्ट प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन, तो इसने, इस बच्चे ने इसको अंडरलाइन किया। Ease in introduction of new products, यहां इसको अंडरलाइन किया। थोड़ा इधर आ जाते हैं हम, यहां देखो, जस्ट ए सेकेंड, ये देखो, ये देखो यहां कितना अंडरलाइन किया है और टीचर ने भर भर के मार्क्स दिया है, देख रहे हो, यहां अंडरलाइन, यहां अंडरलाइन, यहां, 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 हाँ मतलब अंडरलाइन तुम कर सकते हो। अब अंडरलाइन करते वक्त में बहुत सारे बच्चे मुझसे सवाल पूछते हैं, सर अंडरलाइन किस कलर के पेन या पेंसिल से करना चाहिए? हाँ, सीधा सीधा पेंसिल से अंडरलाइन करना, भूल के भी रेड पेन, ग्रीन पेन, ये सब पेन, आलतू फालतू पेन को यूज मत करना, मार्क्स सीधा सीधा कट जाएंगे। और अब सीधे आ जाओ, मैं तुमको यहां समझा देता हूं कुछ जल्दी से शॉर्टकट्स में कुछ टिप्स। पहला पॉइंट जो मैं तुमको समझा चुका हूं, पेपर प्रेजेंटेशन तुम्हारा बेस्ट होना चाहिए। कोई भी सेक्शन टू, मतलब पॉइंट नंबर टू, किसी भी सेक्शन को तुम टच करते हो, complete any section. Number three, word limit या इंस्ट्रक्शंस को तुमको फॉलो करना है। अक्सर ये हड़बड़ी में गलती देखी जाती है। यार तुम सभी जानते हो कि मैं CBSE एग्जामिनर भी हूं, कॉपी चेकिंग में भी जाता हूं, तो मैं भी इस बात को नोटिस करता हूं कि क्या बच्चे ने इंस्ट्रक्शंस को फॉलो किया है कि नहीं किया है, वर्ड लिमिट को वो फॉलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है, इस बात को मैं भी नोटिस करता हूं और तभी नंबर देता हूं, नंबर नहीं काटता। मैं तुमको लास्ट साल के लास्ट सेशन के वीडियोस तुम देख सकते हो, भर भर के मैंने मार्क्स दिए थे बच्चों को, कोई मेरे हाथ से फेल नहीं हुआ था। नंबर फोर, अंडरलाइन कीवर्ड्स, ये मैं तुमको बता चुका हूं। पॉइंट नंबर फाइव और सिक्स जो है ये ब्रह्मास्त्र है। ये फाइव और सिक्स क्या है? फाइव कि don't leave any single question. यार तुमको जितने क्वेश्चंस आए हैं ना फुल कंप्लीट करके आओ। अगर कोई आंसर नहीं भी आता है तो भी उससे रिलेटेड कुछ भी लिख दो, लेकिन लिख दो, खाली मत छोड़ो। And last but not the least, तुम्हारा आंसर पॉइंटर्स में होना चाहिए भैया, क्योंकि अब जमाना पॉइंट्स का है, वो भर भर के पैराग्राफ लिखने का जमाना चला गया। यहां देखो जरा सा गौर करो, पॉइंट्स में आंसर है, ये देख रहे हो, वन टू थ्री फोर फाइव, देख रहे हो, सब पॉइंट्स में, छोटे छोटे पॉइंट्स में आंसर हैं और इस बच्चे को, टॉपर को पूरे के पूरे मार्क्स मिल गए, देख रहे हो। चलो आगे चलो, ये देखो यहां पे इसने लिखा वन का ए आंसर दिया, इसने छोटा आंसर था इसने दे दिया। क्वेश्चन नंबर टू के सपोर्ट में इसको डायग्राम की जरूरत थी, मौका मिला, चौका मारा, सीधा सीधा इसने डायग्राम दे दिया। ठीक है, रुको एक सेकंड, ये देखो, रुक जाओ, मेरे को यहां रब करने दो। ओके, अब यहां हम लोग इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं। ये देखो, देख रहे हो इसका कॉपी, देख रहे हो कितना पॉइंट्स के हिसाब से आंसर नंबर थ्री वन टू, आराम से बच्चे को मार्क्स मिल गया। सो वेरी सिंपल स्टेप्स, अगर मैं बहुत छोटे कम बातों में कहूं तो भैया इन प्रो टिप्स के सहायता से तुम स्कोर कर सकते हो, ये वेल प्रूव्ड है। और अगर ये वीडियो तुमको थोड़ा सा भी समझ में आया है तो लिख देना कमेंट में कि सर इस बार हम यही फॉलो करने वाले हैं। और अगर तुम कर रहे हो इसको फॉलो तो मैं कह सकता हूं कि यार तुम BUMPER MARKS लाने वाले हो, अस्सी परसेंट से अबव करोगे। अब तुम बोलोगे सर आपने पचानवे अट्ठानवे नहीं कहा, यार पचानवे अट्ठानवे भी हम लाएंगे, लेकिन मेहनत से लाएंगे, सिर्फ बकवास कर करके, फालतू गप कर करके या सिर्फ अपने डींगे हाँक करके नहीं, मेहनत करेंगे और मार्क्स लाएंगे। सो गो फॉर इट। जल्दी से वीडियो को लाइक करो, कमेंट में लिख देना किस सब्जेक्ट में तुम्हें लग रहा है डर, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स की सीरीज अब तैयार हो चुकी है, वो आने वाला है तुम्हारे लिए। सो प्लीज यार वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, पहली बार हमारे चैनल में हो तो सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।